सो दोस्तों, अगर आपको emergency में पैसों की ज़रूरत पड़ जाए और आप emergency में तुरंत लोन लेना चाहते हो तो आप ये truebalance एप्लीकेशन की तरफ जा सकते हो। दोस्तों ये कंपनी एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी अप्रूव कंपनी है और यहाँ पर सिर्फ दोस्तों आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर अच्छी खासी लोन मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर यकीन मानिए कि आपको यहाँ पर सिर्फ पाँच मिनट में लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में मिल जाती है। तो आज के video में हम दोस्तों सारा प्रोसेस बताएंगे कि अगर आप truebalance se loan लेना चाहते हो तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है और लोन अपने बैंक अकाउंट में कैसे लेना है। तो truebalance एप्लीकेशन से लोन लेने का complate process इस video में हमने बताया है, तो ये video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। सो नमस्कार दोस्तों, jaggu gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको video पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए video के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में truebalance एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके आपको इस वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों ये बहुत ही बड़ी ट्रस्टेड और जेन्युइन एप्लीकेशन है। आप इसकी रेटिंग देखोगे तो 4.3 की रेटिंग है और 50 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो नंबर 1 फाइनेंस एप्लीकेशन है। इसकी आप रेटिंग देखोगे तो यहाँ पर दोस्तों ज़्यादातर रेटिंग आपको अच्छे ही देखने को मिलेगी, तो आप इस पर 100% भरोसा कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले इस एप्लीकेशन की कुछ डिटेल देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों Live Proof Loan Apply करने का प्रोसेस भी आपको दिखाएंगे और यहाँ पे हमें लोन मिल चुकी है तो उसका प्रूफ भी यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर पहले डिटेल में देखें तो एक कंपनी से आप दोस्तों पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक की लोन ले सकते हो। इसमें अलग अलग कैटेगरी में आपको लोन देखने को मिलेगी जो अभी हम आगे देखेंगे। इसके अलावा सिक्सटीन टू डे से लेकर वन सिक्सटीन डे का टेन्योर मिलेगा। यहाँ पर आपको जो भी लोन मिलेगी उसे एक एग्जाम्पल के तौर पे समझे तो अगर आपको यहाँ पर दस हज़ार रुपये की लोन तीन महीने के लिए two point four percent interest per month के हिसाब से मिलता है तो उस पर छः सौ रुपया प्रोसेसिंग फीस प्लस एक सौ आठ रुपया जी एस टी लगाया जाएगा। तो वह दोनों मिलाकर होता है सात सौ आठ रुपया, सात सौ सतहत्तर रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा, तीन हज़ार चार सौ बानवे रुपया का हर मंथ ई एम आई पे करना रहेगा और दस हज़ार रुपये के लोन पर आपको टोटल ग्यारह हज़ार एक सौ पंचासी रुपया चुकाना रहेगा, यानी कि एक हज़ार एक सौ पंचासी रुपया आपको दस हज़ार रुपये के लोन पर तीन महीने के बाद ज़्यादा चुकाना रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों चार्ज थोड़ा बहुत हाई लगा ही जाता है। यहाँ तो सिर्फ एग्जाम्पल के लिए कम चार्ज बताया है, लेकिन फर्स्ट टाइम आप लोन लोगे तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही हाई इंटरेस्ट और चार्ज लगा ही जाता है। तो अगर आपको emergency के समय में लोन की ज़रूरत है तो ही आपको इस एप्लीकेशन की तरफ आना है, वो मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये कंपनी एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी अप्रूव कंपनी है। इसकी तीन से चार एनबीएफसी है जो यहाँ पर आप देख सकते हो। पहली है ट्रू क्रेड प्राइवेट लिमिटेड, दूसरे ममता प्रोजेक्ट, तीसरी है इंक्रेड फाइनेंशियल और चौथी है ग्रो मनी। इतनी इसके एनबीएफसी है जिसके थ्रू यहाँ पर लोन प्रोवाइड की जाती है।
अब इस एप्लीकेशन का हम फीचर देखें तो पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक की लोन प्रोवाइड करती है company. Hundred percent paperless process रहेगा, ट्वेंटी फोर बाई सेवन आप कभी भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। लो प्रोसेसिंग फीस रहेगी और अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट रहेगा और लोन डायरेक्ट आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। तो इसमें सारे इसके फीचर है जो आप यहाँ पर देख सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पर दोस्तों आपको लोन सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट पर मिल जाती है। यहाँ पर नीचे इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी दिया हुआ है। अगर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आए तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर दोस्तों यहाँ पर हम परमिशन में देखें तो एक company camera, location, telephone, SMS, storage और अदर में कुछ इतने प्रकार की परमिशन लेती है। तो ये थी दोस्तों सारी इसकी डिटेल। तो चलिए दोस्तों अब हम इस एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर लोन अप्लाई करने का प्रोसेस समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी तो यहाँ पर इस सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। जैसे सारी परमिशन को अलाउ करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने प्रोडक्ट आ जाएगी सारे truebalance एप्लीकेशन के। यहाँ पर आपको चार तरह की लोन देखने को मिलेगी, लेकिन शुरुआत में दोस्तों यहाँ पर आपको दो तरह की लोन देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हो, अन्यथा यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। तो आपसे यहाँ पर लैंग्वेज पूछी जाएगी, यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो आपसे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है और यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों अगर आप ऑलरेडी truebalance एप्लीकेशन के यूजर हो गए तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा, अन्यथा नए यूजर हो गए तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगी, वो यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड बनाना होगा। अगली बार से जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो इसी पासवर्ड से आप इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन कर सकोगे। तो हम यहाँ पर दोस्तों नए यूजर है तो हम इस एप्लीकेशन में लॉगिन करके आपको मिलते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर लोगे तो आप पहुंच जाओगे truebalance एप्लीकेशन के होम पेज में, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर ऊपर ही आपको दो लोन शो करेगी। पहली है कैश लोन जो कि पचास हज़ार रुपये तक की लोन आप ले सकते हो, और दूसरी है लेवल अप लोन जो कि एक हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक के लोन यहाँ से आप ले सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर एक कैश लोन लोगे तो आपको वहाँ पर इनकम का डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, यहाँ पर आपकी इनकम वेरीफाई करनी होगी। अगर आप सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट पर लोन लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लेवल अप लोन मिल जाती है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे केस में एक और भी लोन यहाँ पर दिखाई दे रही है जो है वेलकम लोन. यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमें छह हज़ार रुपये की वेलकम लोन प्रोवाइड कर रही है कंपनी, जिसमें दो महीने का टेन्योर मिलेगा और कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना है। और ये दोस्तों वेलकम लोन सभी को नहीं प्रोवाइड की जाती, किसी किसी को ही यहाँ पर वेलकम लोन प्रोवाइड की जाती है। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा रहेगा तो आपका मोबाइल नंबर फेस करके यहाँ पर ये लोन आपको दिखाई दी जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा चार्ज हाई लगा जाता है और इस लोन को मैं अप्लाई करने का प्रोसेस भी नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये वेलकम लोन का ऑप्शन किसी किसी को ही मिलता है, सारे लोगों को नहीं मिलता। तो आज हम दोस्तों इसके ऊपर बात नहीं करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर इस एप्लीकेशन में ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि refer and earn, postpaid recharge, D to S recharge. यहाँ पर आप रिचार्ज बिल पे वगैरह भी कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इसका एनबीएफसी लाइसेंस भी बताया है, इस पर आप क्लिक करके आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन का एनबीएफसी लाइसेंस भी देख सकते हो। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे कि यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर हम दोस्तों ये लेवल अप लोन करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको बताएंगे, क्योंकि ये केवाईसी डॉक्यूमेंट पर जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लेवल अप लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर एक परमिशन पूछी जाती है, तो हम यहाँ पर एक परमिशन को अलाउ कर देते हैं। तो जैसे यहाँ पर हम परमिशन अलाउ करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा।
अब दोस्तों यहाँ पर कुछ इस एप्लीकेशन के गुड पार्ट्स बताया गया है कि यहाँ से आपको विदाउट डॉक्यूमेंट लोन मिलेगी। यहाँ पर इसे साइड में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर आप लिमिट का यूज़ करके टाइम पर रिपेमेंट करोगे तो आपकी लोन अमाउंट बढ़ती रहेगी। साइड में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर आपको क्रेडिट रिवॉर्ड वगैरह भी मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गेट स्टार्ट का, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब बताया गया है कि शुरुआत में यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये की लिमिट मिलेगी। उसके बाद इस लिमिट का यूज़ करके आप टाइम पर रिपेमेंट करते जाओगे तो आपकी लिमिट इंक्रीज होती रहेगी। तो यहाँ पर simply check my credit limit पर क्लिक करना है। तो अगले बीस में दोस्तों आपको यहाँ पर लोन अमाउंट सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक की लिमिट शुरुआत में ले सकते हो। तो यहाँ पर आपको अपनी लिमिट सिलेक्ट कर लेने हैं। नीचे दोस्तों यहाँ पर मंथली इंटरेस्ट बताया गया है कि चार परसेंट इंटरेस्ट पर हमारे केस में दोस्तों यहाँ पर हमें ये लोन मिलेगी शुरुआत में। हो सकता है आपको यहाँ पर ज़्यादा भी मिले और कम भी मिले, लेकिन हमारे केस में दोस्तों यहाँ पर हमें चार परसेंट इंटरेस्ट पर ये लोन मिल रही है और यहाँ पर टेन्योर हमें दो मंथ का मिल रहा है, यानी कि दो ई में हमें यहाँ पर रिपेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट सिलेक्ट करके हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों हमें लोन का पर्पज सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगले पेज में दोस्तों यहाँ पर हमारा मैरिटल स्टेटस देना है कि हम सिंगल है, मैरिड है। उसके बाद अगले पेज में हमारा एजुकेशन यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अगले पेज में आओगे तो यहाँ पर दोस्तों हमें हमारा हाउसिंग टाइप बताना है कि हमारे पास खुद का घर है, हम रेंट पे रहते हैं, पेरेंट्स के साथ रहते हैं, जो भी हो यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगले पेज में दोस्तों हमारा यहाँ पर जॉब टाइप सिलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय या स्टूडेंट, जो भी हो यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय है तो हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय की कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे तो उसी के हिसाब से दोस्तों आगे की डिटेल सारी हमारी आएगी। अगर आप सेलेक्ट पर्सन हो तो आपसे यहाँ पर दोस्तों कंपनी का नाम वगैरह पूछा जाएगा। यहाँ पर हम सेल्फ एम्प्लॉय की कैटेगरी में है तो हमसे यहाँ पर बिजनेस की सारी डिटेल पूछी जाएगी। तो हमने यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट किया तो हमारा नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीके से आया। यहाँ पर हमें एम्प्लॉयमेंट टाइप सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगले पेज में यहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस एंटर करना है। उसके बाद अगले पेज में हमारे कंपनी का नाम या हमारी शॉप का नाम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हम कौन से सेक्टर में है वो यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे तो हमारा जॉब क्या है वो हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है, यानी कि डिजिग्नेशन क्या है वो यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट दोस्तों हमारी मंथली सैलरी एंटर करनी है। उसके बाद इस बॉक्स पर टिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो हमारी सैलरी हमारे बैंक अकाउंट में कितनी तारीख को आती है वो तारीख यहाँ पर हमें सिलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों सैलरी हमारे बैंक अकाउंट में आती है, चेक से आती है या कैश से आती है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछ रहे हैं कि क्या आपने आज तक कहीं से लोन ली है, अगर ली है तो यस करना है, अन्यथा नो करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी एंटर करना है और इवेल्यूट माई लोन पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी है। तो ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर जो भी ईमेल आईडी दी है उस पर एक मेल आया होगा कुछ इस तरीके से। उस पर यहाँ पर दोस्तों आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक वेरीफाई का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगी और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा go to TrueBalance, simply उस पर क्लिक कर देना है। तो आप दोस्तों यहाँ पर फिर से आ जाओगे अपनी ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन पर। जैसे यहाँ पर आप ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन पर आओगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग चल रहा होगा, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री सारी चेक हो रही होगी। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए बेस्ट ऑफर निकाली जाएगी कि आप कितनी लिमिट के लिए यहाँ पर एलिजिबल है। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे केस में देख सकते हो हमें यहाँ पर दो हज़ार रुपये के लिमिट के लिए एलिजिबल है। दरअसल दोस्तों हमारे यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट है दो हज़ार तीन सौ बासठ रुपया, लेकिन तीन सौ बासठ रुपया कुछ फीस लगाई जाती है तो हमारे बैंक अकाउंट में आएगा दो हज़ार रुपया।
नीचे दोस्तों यहाँ पर हमारा ईएमआई भी बताया गया है कि हमें यहाँ पर तेईस फरवरी को पहला ईएमआई पे करना रहेगा और छब्बीस मार्च को दूसरा ईएमआई पे करना रहेगा। और यहाँ पर ईएमआई की अमाउंट भी बताई गई है। पहले ईएमआई में हमें बारह सौ चौरानवे रुपये पे करना है और दूसरे ईएमआई में हमें बारह सौ तिरानवे रुपये पे करना है। और यहाँ पर दोस्तों हम ईएमआई पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कितना इंटरेस्ट और कितना चार्ज लगा है, वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो हमें दोस्तों यहाँ पर ये लोन छह पॉइंट वन परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट पर मिल रही है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट पर लोन मिल रही है हमें। हो सकता है दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा कम इंटरेस्ट पर लोन मिले, लेकिन शुरुआत में दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ही देना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों चार्ज हाई लगाया जाता है, वो तो मैंने आपको पहले भी बताया है। अगर आपको इमरजेंसी हो तो ही आपको इस एप्लीकेशन की तरफ आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ये सारा फीस एंड चार्ज देख लेना है। उसके बाद अगर आप इस लोन को अपने बैंक अकाउंट में लेना चाहते हो तो यहाँ पर सिंपली रिसीव का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपके बैंक की डिटेल पूछी जाएगी, तो यहाँ पर आपको अपने बैंक की डिटेल सारी ऐड कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों रिसीव मनी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपके सामने सैंक्शन लेटर आ जाएगा, उसे आपको कंफर्म कर लेना है। जैसे आप सैंक्शन लेटर को कंफर्म करोगे तो आपके लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तो इसे सिंपल तरीके से आप truebalance se loan ले सकते हो। मैं दोस्तों अभी यहाँ पर लोन लेना नहीं चाहता क्योंकि मेरी एक लोन क्रेडिट भी में ऑलरेडी चल रही है, तो इसी वजह से दोस्तों अभी मैं यहाँ से लोन नहीं लूंगा। लेकिन मैंने आपको हंड्रेड परसेंट प्रोसेस बता दिया है कि किस तरीके से आपको truebalance एप्लीकेशन से लोन लेना है। अब दोस्तों हम इस एप्लीकेशन को बैक करेंगे तो यहाँ पर होम पेज में भी दोस्तों हमारी लोन यहाँ पर शो करेगी। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो हमारी दो हज़ार रुपये के लोन है जो अभी अप्रूव हुई है। हम चाहे तब इस लोन को ले सकते हैं, सिर्फ हमें यहाँ पर बैंक डिटेल ऐड करनी है और सैंक्शन लेटर कंफर्म करना है। और हाँ दोस्तों आपको भी शुरुआत में कम अमाउंट की लोन मिलेगी अगर आप सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट पर लोन लोगे तो। अगर आपको ज़्यादा अमाउंट की लोन चाहिए तो आपके पास इनकम डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तो आप एक कैश लोन भी ले सकते हो। अगर लेवल अप लोन लेना चाहते हो तो पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है, इस तरीके से आप ले सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी की डिटेल वगैरह पूछी जाती है, लेकिन आप अपने हिसाब से कोई भी कंपनी की डिटेल दे सकते हो। यहाँ पर कोई आपको सैलरी स्लिप या बैंक स्टेटमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज मैं दोस्तों यहाँ पर ये लोन तो नहीं लूंगा, लेकिन फिर भी आप चाहते हो कि इस लोन को मैं अपने बैंक अकाउंट में लेके दिखाऊं तो मुझे कमेंट में बताओ। मुझे अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो इस लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में लेके भी आपको बताऊंगा और उसका रिपेमेंट करके भी आपको दिखाऊंगा। तो अगर चाहते हो कि मैं यहाँ पर इस लोन को अपने बैंक अकाउंट में लेके दिखाऊं तो मुझे कमेंट जरूर करें। तो दोस्तों आज के video में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।